दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपसे दो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन शेयर करने वाला हूं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं अगर आप इसे ठीक ढंग से समझते हैं और इसके हिसाब से काम करते हैं। दोस्तों, बात करें पहले इंपॉर्टेंट लेसन की, तो पहला इंपॉर्टेंट लेसन ये है कि आपको ये कभी भी नहीं समझना है कि आप दौलतमंद नहीं हैं। आपको ये समझना होगा कि अगर आपका शरीर स्वस्थ है, आप हेल्दी है और आपके पास आपका माइंड सही तरीके से काम कर रहा है और आपके पास समय है, तो इसका मतलब ये है कि आपके पास दुनिया की दो सबसे बड़ी जो कीमती चीज़ है, जो दौलत है, वो आपके पास है, वो है आपका समय और आपका दिमाग। और यहाँ पे दूसरा इंपॉर्टेंट लेसन ये है कि आपको ये याद रखना होगा, इस कोट को याद रखना होगा कि if you are not using what you have means you are losing. यानी कि आपके पास जो भी चीज़ें हैं अगर आप उसका ठीक ढंग से इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो आप उन चीज़ों को यूं ही वेस्ट कर रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं, लूज कर रहे हैं। तो आपको ये गलती नहीं करनी है। जैसा कि हमने फर्स्ट इंपॉर्टेंट लेसन में ये समझा कि हमारे पास अगर कुछ भी नहीं है तो भी अगर हमारे पास एक स्वस्थ शरीर है, एक स्वस्थ माइंड है और हमारे पास समय है, तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास दुनिया की एक बहुत बड़ी दौलत है। और अब सवाल ये है कि उस दौलत का हम किस ढंग से यूज़ करते हैं, हम अपने समय का किस ढंग से यूज़ करते हैं और अपने दिमाग का किस ढंग से यूज़ करते हैं। हम जितना सही तरीके से, जितना अच्छे तरीके से अपने दिमाग और अपने समय का इस्तेमाल करेंगे, उसी हिसाब से हमारी जो ग्रोथ है वो होगी, चाहे वो फाइनेंशियल ग्रोथ हो या पर्सनल ग्रोथ हो। पर्सनल ग्रोथ से ही हमारा फाइनेंशियल या वेल्थ ग्रोथ होता है और इसलिए ये ज़रूरी है कि हम अपने दिमाग पे लगातार काम करते रहें, क्योंकि दिमाग एक ऐसी चीज़ है जो बिल्कुल एक औजार की तरह से होती है और जिस तरह से औजार को ठीक ढंग से यूज़ ना किया जाए तो उसमें जंग लग जाती है और वो सही ढंग से काम नहीं करता है। इसी तरह से अगर आप अपने दिमाग का सही ढंग से इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आपके दिमाग में जंग लग सकती है और वो बहुत काम में आपके नहीं आएगा और वो आपकी सबसे बड़ी लायबिलिटी भी बन सकती है। क्योंकि आप ये भी देखेंगे कि अगर किसी ज़मीन को उपजाऊ ना बनाया जाए, वहाँ पे मेहनत ना किया जाए, तो वो ज़मीन ऑलरेडी बंजर हो जाता है, वहाँ पे कांटे उग जाते हैं और वहाँ पे निगेटिव इफेक्ट देखने को मिलता है। ठीक उसी तरह से अगर हम अपने दिमाग का पॉजिटिव तरीके से इस्तेमाल नहीं करते हैं, अपने दिमाग को हम उपजाऊ नहीं बनाते हैं, उसमें नए आइडियाज़, नए विचार जो आ रहे हैं उसके हिसाब से अगर काम नहीं करते हैं, अपने आप को डिसिप्लिन नहीं रखते हैं, तो इसका मतलब ये होगा कि हमारी जो ज़मीन है, हमारा जो दिमाग है वो बंजर हो जाएगा, वहाँ पे कांटे उग जाएंगे और हमें निगेटिव इफेक्ट देखने को मिलेगा और हमें अपनी लाइफ में बहुत सारे प्रॉब्लम फेस करने पड़ सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे हमने दो इंपॉर्टेंट लेसन डिस्कस किया। पहला इंपॉर्टेंट लेसन ये है कि आपको ये कभी भी नहीं समझना है कि आपके पास कुछ भी नहीं है। अगर आपके पास आपका स्वस्थ शरीर है, स्वस्थ माइंड है और आपके पास समय है, तो इसका मतलब आप ऑलरेडी दौलतमंद हैं। बस उस दौलत को सही ढंग से यूज़ करने की ज़रूरत है और आप उस दौलत का सही ढंग से इस्तेमाल करके बहुत सारे पैसे बना सकते हैं और अपनी लाइफ को आप एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हैं। तो दोस्तों, I hope कि आप इस लेसन को ज़रूर याद रखेंगे कि आपके पास आपका दिमाग और आपका समय बहुत ही कीमती दौलत है।
और उस दौलत का आपको यूज़ करना है, क्योंकि if you are not using means you are losing. और आप नहीं चाहेंगे कि आप यूं ही अपने पास जो आपकी सबसे कीमती चीज़ है उसे बर्बाद करें, जो है आपका समय और आपका दिमाग। तो आई होप कि इस लेसन को याद रखते हुए आप अपने जीवन में सही तरीके से काम करेंगे और ग्रो करेंगे और एक दिन अपने आप को फाइनेंशियल फ्री जरूर करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ये लेसन और ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।